Hello students, welcome to Learn Economics And Law. मेरा नाम प्रियंका वशिष्ठ है। ठीक है, आज हम बात करेंगे फोर्थ और फिफ्थ क्वेश्चन की। हमारा चैप्टर कौन सा चल रहा था? टैक्समैन के क्रैकर्स का स्कैनर का हम कर रहे थे, chapter one types of corporate restructuring. ठीक है, इसमें फोर्थ और फिफ्थ क्वेश्चन है जो दिसंबर 2018 में और जून 2018 में ओल्ड सिलेबस के हिसाब से आए थे और पाँच नंबर के हैं। ठीक है, आपके टैक्समैन के जो लेटेस्ट आपका जून 2023 और दिसंबर 22 के अकॉर्डिंग, न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग जो स्कैनर है आपका टैक्समैन का ये वाला, <clears throat> उसके अकॉर्डिंग इसमें क्वेश्चन दिया हुआ है जो दिसंबर 2018 और जून 2018 में ही आए हैं, पाँच पाँच नंबर के। इनको हम करते हैं। इसमें लिखा है corporate restructuring is an inorganic growth. जैसे कि हम पहले पढ़ चुके हैं कि corporate restructuring में inorganic growth strategies that significantly changes the company business model, management team or financial structure to address challenges and increase shareholder value. Elaborate the statement with different opinion of corporate restructuring. <coughs> Basically inorganic और organic growth हम पढ़ चुके हैं। Inorganic growth कौन सी होती है? या amalgamation, merger, acquisition, demerger, इन सबको हम क्या बोलेंगे? Inorganic growth बोलेंगे। और organic growth कौन सी होती है? जब हम अपने बिजनेस स्ट्रैटेजी में चेंजेस करके अपने कस्टमर बेस बढ़ाते हैं, अपने बिजनेस को ही इंटरनल रूप से बढ़ाते हैं, कस्टमर बेस बढ़ाते हैं, अपनी सेल बढ़ाते हैं, उससे जो रेवेन्यू आता है उसको आप organic growth बोलते हैं। उसको टाइम ज़्यादा चाहिए होता है आपको organic growth करने के लिए, और inorganic growth कम टाइम में ज़्यादा हो जाती है। ठीक है, ये तो फोर्थ क्वेश्चन दिसंबर 2018 में आया था आपके। इसमें आपको यही बताना है, आपको बताना वही है सब कि corporate restructure, corporate restructuring basically होता क्या है, उसकी ग्रोथ कैसे होती है, पर आपको संदर्भ कौन सा लेके चलना है, आपको किसके रिगार्डिंग बताना है, आपको बताना है इनऑर्गेनिक और organic growth के रिगार्डिंग आपको ये पूरा आंसर देना है, क्योंकि आपके क्वेश्चन में वैसे ही पूछा है। आंसर देखो वही होता है सेम, थोड़ा सा थोड़ा बहुत चेंजेस होते हैं और आंसर आप बनाते हो अपने क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। अब इस क्वेश्चन में वही पूछा है, सिग्निफिकेंट ही पूछा है, corporate restructuring के, merger एक्विजिशन, वही सब पूछा है, पर आप किसके रिगार्डिंग में दोगे, किसको ध्यान रख के दोगे आंसर को, organic और inorganic growth को ध्यान में रख के दोगे। यदि आपको organic और inorganic growth के बारे में ही नहीं पता है तो आपको आंसर देने में मुश्किल होगी और आपको ये भी समझ में नहीं आएगा कि आपने आंसर में लिखना क्या है, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। दूसरा क्वेश्चन है जो <clears throat> जून 2018 में है, inorganic growth provide an organization with an avenue of the attaining accelerated growth and compare to the organic growth in general, comment on statement. यानी कि आपकी यही बात कह रहे हैं कि organic और inorganic में inorganic growth जल्दी और तेज़ी से होती है बजाय कंपैरेटिवली organic growth के। इसके रिगार्डिंग आप इन जनरल आप हमें स्टेटमेंट बताइए अपना।
बताइए, ठीक है। <clears throat> तो आपको बेसिकली ध्यान किसको लेके रखना है, आपको सारे पॉइंट डिस्कस करने हैं, ठीक है, सारे पॉइंट इसमें आ जाएंगे, बस आपको Organic और inorganic के को ध्यान में रखकर ये शब्द आंसर में लगा के लिखने हैं। फर्स्ट पॉइंट इसके आंसर में क्या दे रखा है, liberalisation, privatisation, globalisation of economic, Indian economy lead to relaxation of licensing. ये हमने पढ़ा था अपनी पिछली वीडियो में कि जब हम वो पढ़ रहे थे, कंपटीशन एक्ट पढ़ रहे थे, तो वो वाला मेरी वीडियो है जिसमें कंपटीशन एक्ट की मतलब शुरुआत कहाँ से हुई थी, कहाँ से आया था, उसमें हमने पढ़ा था जब हमारा देश आज़ाद हुआ था नाइन, उसके जब आज़ाद हुआ था, कौन से ईयर की बात है ये मुझे ध्यान नहीं है एग्जैक्टली। तो उसमें क्या हुआ था, जब ये कमीशन आया था, कौन सा, अमेरिका में क्लेटन और शर्मन एक्ट आया था, ठीक है। तो एक्ट आए थे, कमीशन आया था, हज़ारी कमीशन आया था, आपका एमआरटीपी एक्ट आया था। उसमें क्या था, जब गवर्नमेंट ने लाइसेंस दिए हुए थे कि प्रोड्यूसर जो भी होंगे, जो अपने प्रोड्यूस करेंगे उनके पास गवर्नमेंट से लाइसेंस होना चाहिए। तो वो लाइसेंस फिर बाद में एमआरटीपी एक्ट आया, हज़ारी कमेटी आई जिसने उन लाइसेंसिंग में जो डिफेक्ट थे वो बताए, तो उसी हिसाब से फिर गवर्नमेंट ने लाइसेंस के लिए एक कमेटी बैठाई, वो उसको ख़त्म कर दिया। फिर प्राइवेटाइजेशन आया, फिर ग्लोबलाइजेशन आया, उसके बाद क्या हुआ, हमें रिलैक्सेशन मिला लाइसेंस वाली नीति से। फिर क्या हुआ, बाहर से एमआरटीपी एक्ट आया, उसके बाद एमआरटीपी एक्ट ने ठीक से काम नहीं किया, उसके बाद राघवन कमेटी आई, ये सब कमेटी आई और ग्लोबलाइजेशन हुआ और इनफ्लो ऑफ फॉरेन इन्वेस्टमेंट, बाहर से भी पैसा आने लगा, बाहर की कंपनी आके यहाँ पर इन्वेस्ट करने लगी। Boost to private section, section को बूस्ट करने लगा, प्राइवेटाइजेशन हुआ, यानी कि गवर्नमेंट की कंपनी ने अपनी, गवर्नमेंट ने अपना डिसइन्वेस्टमेंट करना शुरू कर दिया, अपना शेयर कम करना शुरू कर दिया, प्राइवेटाइजेशन होने लगा, काम ढंग से होने लगा, मतलब इकोनॉमी में मनी का फ्लो बेहतर तरीके से हुआ, ठीक है। Due to these changes traditional business become dynamic, rise cut throat, ठीक है, कंपटीशन एक्सेट्रा। यानी कि जो एक ट्रेडिशनल तरीका था बिजनेस को करने का वो हटा और उसकी जगह एक डायनेमिक और एक तेज तेज़ी से जो इकोनॉमी में ग्रोथ करेगा, कंपटीशन लाएगा, वो तरीका अपनाया गया, ठीक है। Aligning business activity in line with the prime objectives, ठीक है। और मैक्सिमाइजेशन शेयर होल्डर्स वेल्थ, क्या था पहले, क्या था, सिर्फ क्या शेयर होल्डर्स की वैल्यू को बढ़ाना, और अभी भी यही इम्पोर्टेंट है। Has driven large corporate entity into taking various strategies decision, यानी कि इस एम को प्राप्त करने के लिए आपने बहुत सारे स्ट्रैटेजीज अपनाई, इस एम को प्राप्त करने के लिए बहुत सारी स्ट्रैटेजीज अपनाई, जैसे डाइवर्सिफिकेशन हो गया, न्यू टेक्नोलॉजी हो गई, इकोनॉमी में इकोनॉमिक्स ऑफ स्केल हो गई, इन सब चीज़ों को आपने अपनाया और अपने बिजनेस को जो एक पुराना तरीका था उससे हटा के एक दूसरे तरीके पे लेके गए और शेयर होल्डर्स की वैल्यू को भी बढ़ाया और अपनी इकोनॉमिक ग्रोथ को भी बूस्ट किया, ठीक है। उसके बाद basically organic growth strategies relate to business और financial restructuring within the organisation that result is higher customer base, यानी कि organic growth क्या रही है। अब यहाँ पर आपको बेसिकली बता दिया है कि organic growth क्या होती है। organic growth बेसिकली बिजनेस से, फाइनेंशियल मैटर से और आपके बिजनेस के इंटरनल मैटर से रिलेट करती है, ठीक है, ऑर्गेनाइजेशन। और हायर कस्टमर बेस यानी कि आप अपने बिजनेस में कुछ ऐसी स्कीम चलाएं, कोई ऐसी स्ट्रैटेजीज अपनाएं जिससे आपका कस्टमर बेस बढ़े, कस्टमर आपका बढ़े और आपकी सेल इंक्रीज़ हो, जिससे आपका रेवेन्यू जनरेट हो, ठीक है। Inorganic growth does not result in any changes और कॉर्पोरेट एंटिटी, यानी कि कॉर्पोरेट एंटिटी यानी कि आप अपनी कॉर्पोरेट एंटिटी में कोई चेंज नहीं कर रहे, आप ओवरऑल बिजनेस में चेंज कर रहे हैं, आप कस्टमर बढ़ा रहे हैं, अपने अपना कस्टमर का क्राइटेरिया बढ़ा रहे हैं, अपना सामान बढ़ा रहे हैं, सेल बढ़ा रहे हैं, ठीक है। एंटिटी में कोई चेंज नहीं हो रहा है, यानी कि आप अपनी कंपनी में कोई चेंज नहीं कर रहे, ठीक है ना। या जैसे आप एक शॉप है आपकी, ठीक है, आप अपने शॉप पे स्कीमें ला रहे हैं नए, ठीक है, कोई जैसे त्यौहार आया, कोई स्कीम आपने लगा दी, ठीक है, कोई सेल लगा दी, कुछ ऐसा कर दिया जिससे आपका कस्टमर बेस बढ़ रहा है, आपके पास नए कस्टमर भी बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, पर आपने अपनी दुकान में कोई चेंजेस मैनेजमेंट में, मतलब आपने दुकानदार नहीं चेंज कर दिया, आपने अपनी दुकान का स्ट्रक्चर चेंज नहीं कर दिया, आपने अपनी नीतियाँ नहीं बदल दी कि जी पहले हम कैश लेते थे अब हम आ, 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 दूसरी तरीके से पेमेंट लेंगे, ऐसा कुछ नहीं किया आपने। आपने मतलब अपनी एंटिटी में, जैसे गवर्नमेंट में, कंपनी में क्या होता है, एंटिटी में मतलब मैनेजमेंट में या अपनी किसी स्ट्रैटेजीज़ में या अपने अंदर कोई डाइवर्सिफिकेशन भी नहीं किया, कोई अपना एक्विजिशन merger भी नहीं किया, ऐसा कुछ भी नहीं करा। कॉरपोरेट एंटिटी में कोई चेंज ना करते हुए अपने कस्टमर बेस को बढ़ाया और अपने रेवेन्यू को जनरेट किया, ठीक है, अपनी सेल को बढ़ाया। वो सब क्या होता है, organic growth में आता है। Inorganic growth strategies include changes in the corporate entity, यानी कि आपने एक्विजिशन कर लिया, किसी कंपनी को एक्वायर कर लिया, किसी कंपनी के साथ अपनी स्ट्रैटेजी को मर्ज कर लिया, through involvement alliances association with other entity, यानी कि आपने किसी कंपनी के साथ जाके merger कर लिया, अमलगमेशन कर लिया, या किसी कंट्री कंपनी के साथ जाके कोई ऐसा कॉन्ट्रैक्ट कर लिया जिससे आप उसकी हेल्प से या उसको हेल्प दे रहे हैं या उसकी हेल्प से अपने बिजनेस को ग्रो कर रहे हैं, ठीक है, उस तरीके के चेंजेस को क्या बोलेंगे, inorganic growth. इसमें कंपनी के कॉरपोरेट एंटिटी में चेंजेस होते हैं inorganic growth में, ठीक है। फिर आपका लिखा है in an inorganic growth strategies there is changes in business model along with management style, financial structure etcetera, ठीक है। आपके organic growth में क्या होगा, बिजनेस मॉडल में चेंजेस हो सकते हैं, यानी कि आज आप ये नीति अपना रहे हो, कल को आप दूसरी नीति अपना सकते हो, ठीक है। आज आपने इस तरीके से सामान बेचा है या आपने कंपनी में ये वाली स्ट्रैटेजीज अपनाई थी, आज आपको इससे इतना प्रॉफिट नहीं हो रहा, तो आप किसी दूसरी स्ट्रैटेजीज़ को अपनी इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं अपनी कंपनी में, तो वो इन और वो organic growth में ही आएगी, वो inorganic growth में नहीं आएगी।
ठीक है, बिजनेस मॉडल में चेंज करा, आपने मैनेजमेंट स्टाइल में कोई चेंज करा, आपने अपने फाइनेंशियल स्ट्रक्चर में कोई चेंजेस करे हैं कि हम यहाँ इतना पैसा इन्वेस्ट करते थे, हम वहाँ इतना पैसा इन्वेस्ट करते थे, नहीं अब हम यहाँ पर इतना करेंगे और वहाँ इतना करेंगे। ये चेंजेस, इस तरीके के चेंजेस कॉरपोरेट inorganic growth में नहीं आते हैं, ये सब organic growth में ही आते हैं। ठीक है, merger, demerger, investment, take over, joint venture, franchisee, strategic alliance, slump sale are some option that are adopted as a measure to achieve inorganic growth strategy. ये सब क्या है, स्लम सेल हो गई, स्ट्रैटेजीज अलायंस हो गई, demerger, merger, joint ventures, take over और ये फ्रेंचाइजी, ये सब किसके हैं, inorganic growth स्ट्रैटेजीज के तहत आते हैं। Rationale for inorganic growth strategies, यानी कि तर्क देना कि inorganic growth स्ट्रैटेजीज़ के बारे में। ऑर्डरली रीडायरेक्शन ऑफ एक्टिविटीज़, यानी कि आप किसी डायरेक्शन में अपनी कंपनी को लेके जा रहे हैं, किसी डायरेक्शन में आप अपनी कंपनी में काम कर रहे हैं और आपने किसी कंपनी के साथ merger, एक्विजिशन, टेक ओवर या समथिंग कुछ भी किसी भी तरीके से इन सोर्सेज के ज़रिए आप किसी दूसरी कंपनी के साथ मिलते हैं तो वो अपनी टेक्नोलॉजी, अपनी मैनेजमेंट, अपना स्ट्रैटेजीज़ भी आपके आपके साथ शेयर करेगी और हो सकता है कि आप अपनी जो आपकी एक्टिविटी है उसको आप दूसरे तरीके से, दूसरे वे से उसको इम्प्लीमेंट करें। तो ऑर्डरली रिडायरेक्शन ऑफ एक्टिविटीज़ में हो सकता है deployment of surplus cash in other enterprises, यानी कि आपके पास जो फालतू का सरप्लस कैश है, ठीक है, जो एक्स्ट्रा में पैसा पड़ा है आपके पास, वो यदि आप अपने बिजनेस में, आप अपनी कंपनी में हैं और यदि आपने किसी कंपनी के साथ merger, एक्विजिशन या समथिंग किसी तरीके से आप किसी दूसरी कंपनी के साथ अटैच हैं तो क्या होगा, आप उस कंपनी में भी पैसा लगा सकते हैं, वहाँ से भी प्रॉफिट ले सकते हैं। ठीक है, Utilizing inter independent among businesses, risk reduction through diversification, risk को कम कर सकते हैं। वो मैंने आपको बताया था ना कि शेयर का एग्जांपल कि आपने कि सारा पैसा एक तरफ लगा दिया, ठीक है, सारा बैंक सेक्टर में लगा दिया, तो जैसे एक कंपनी में आपने एक कंपनी खड़ी करी, उसका एक काम है, उसमें आप पैसा लगा रहे हैं, पर किसी वजह से सॉरी वो सेक्टर नहीं चल पा रहा है, उसमें कोई दिक्कत हो रही है, तो आप क्या करेंगे, अपना पैसे को थोड़ा सा डाइवर्सिफाई किसी और दूसरे सेक्टर में, किसी दूसरे सेक्टर में लगाएंगे। तो इससे क्या होगा, आपका जो उस सेक्टर से आपका जो बेनिफिट है, जो आपको यदि एक एक सेक्टर से यदि आपका कभी रिस्क भी आ रहा है, यदि आपको रिस्क भी है कि भैया इस इसमें मेरा प्रॉफिट कम हो रहा है या मुझे कहीं से रिस्क मिल सकता है, नुकसान हो सकता है, लॉस हो सकता है, तो यदि आपने अपने फंड को डाइवर्सिफाई किया हुआ है, आपने कंपनी में दो तीन तरीके के सेक्टरों में इन्वेस्ट किया हुआ है, ठीक है, तो क्या होगा, आपका रिस्क रिडक्शन होगा, आपका रिस्क कम होगा। हो सकता है दूसरी तरफ से प्रॉफिट आपका इतना आ जाए कि जहाँ से आपको लॉस हुआ है वो आपका लॉस भी कवर हो जाए। इसलिए हमेशा डाइवर्सिफिकेशन रिस्क को डाइवर्सिफाई करता है inorganic growth स्ट्रैटेजीज। ठीक है, development of the core competition. देखिए कंपटीशन को बहुत अच्छा लिया गया है हर एक सेक्टर के लिए, मतलब हर एक जो रिटेलर है, जो प्रोड्यूसर है, जो एंड यूज़र है, जो मार्केट में अदर आपके कंपटीटर है, सबके लिए कंपटीशन एक एडवांटेज की तरह है। Economics of scale through vertical horizontal integration etcetera, यानी कि आप अपनी कॉस्ट को कम कर सकते हैं, आप अपने रेवेन्यू को बढ़ा सकते हैं, अपने अपने आ, अपने अपने रिसोर्सेज को बेहतर तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं ECONOMICS OF SCALE से, दूसरों की सहायता से, दूसरों के अलायंसेस से, ठीक है। और दूसरों के साथ मिलके आप वर्टिकल हॉरिजॉन्टल वर्टिकल इंटीग्रेशन कर सकते हैं, ठीक है, मिलके कर सकते हैं। ये क्वेश्चन हो गया आपका कंप्लीट। ये सारे पॉइंट मैंने आपसे डिस्कस कर लिए। आप taxmann का क्रैकर्स ज़रूर ख़रीद लें, मैंने आपको बताया था ये तीन सौ तीस रुपये का थ्री थर्टी रुपीज़ में आपको मिल जाएगा, ठीक है। ये आईटीओ के सामने जो इनकम टैक्स का सीए का जो बिल्डिंग है उसके पास जो आईटीओ है उसके ठीक सामने जो शॉप्स हैं वहाँ से आपको डिस्काउंट करके इसमें फोर सेवेंटी फाइव एम आर पी पड़ी है, पर आपको ये थ्री थर्टी का वहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। तो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। अब इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन है जो जून दो हज़ार उन्नीस में तीन नंबर का आया है, न्यू सिलेबस के हिसाब से तीन नंबर का है। जून दो हज़ार उन्नीस में merger और एक्विजिशन में डिफरेंस आपसे पूछा गया है, ठीक है। और मेंशन किया हुआ है कि थ्री पॉइंट्स में आप इसमें डिफरेंस बता दीजिए। तीन नंबर का क्वेश्चन है, एक पॉइंट का एक नंबर मिल जाएगा आपको। देखिए merger क्या होता है, merger occurs when two separate entities come together to create a new joint venture, joint organization in which both are partners, ठीक है। merger क्या होगा, ए और बी दोनों मिल गए, या तो उन्होंने क्या करा एक नई कंपनी फॉर्म कर दी सी, या फिर वो दोनों ही जॉइंट ऑर्गेनाइजेशन की तरह ए और बी दोनों ही काम कर रहे हैं, ठीक है। एक्विजिशन में क्या होता है, अब merger में क्या हुआ, ए और बी, ए प्लस बी हुआ, ए और बी का merger हुआ, तो हो सकता है कि नई क्रिएट हुई कंपनी ए बी मिलके एक नई कंपनी क्रिएट कर दे सी, और हो सकता है ए और बी दोनों ज्वाइंट यानी कि आपसी सहमति से एक बिजनेस को चलाए merger में, ठीक है। एक्विजिशन में क्या होता है, एक्विजिशन मतलब होता है सिंपल सा परचेज, यानी कि आपने किसी कंपनी से किसी दूसरी कंपनी को ख़रीद लिया। आपने मैं, मैं एक कंपनी हूँ, मैं ए हूँ, मैंने बी को ख़रीद लिया। जब आपने ख़रीद लिया तो बी की तो एंटिटी ख़त्म ही हो गई ना। तो acquisition refers to the purchase of one entity by another entity. तो आप पहला डिफरेंस ही ये दे देंगे कि ए के द्वारा बी को खरीदा ही गया, एक्विजिशन हुआ गया, परचेज किया गया। एक्विजिशन रेफर्स टू, एक्विजिशन किसको रेफर करता है, परचेज को, purchase of one entity by another entity, ठीक है। सेकेंड एग्जाम्पल होगा one or more companies are dissolved.
And new company may be created, ये भी वही बता रहा है कि एक या ज़्यादा कंपनीज डिसॉल्व हो सकती हैं, यानी कि merger हुआ। अब ये भी तो हो सकता है ए और प्लस बी का merger हुआ तो उन्होंने कहा भैया हम ए को तो ख़त्म कर रहे हैं, ए के सारे शिफ्ट हो जाओ बी में, अब बी को ही चलाएंगे। या फिर हो सकता है ए भी ख़त्म हो जाओ बी भी ख़त्म हो जाओ, हमने तो नई कंपनी फॉर्म कर दी सी, हम दोनों सी में काम करेंगे, अब हम ए और बी से हमारा कोई वास्ता नहीं, उसे ख़त्म करो और हम सी के साथ काम करेंगे, ठीक है। ये भी हो सकता है, कैसे भी हो सकता है merger में। नो कंपनी और एक्विजिशन में क्या है, no company is dissolved and no new company is created, that is both continue, यानी कि ए और बी ने, ए ने बी को खरीद लिया है तो ना तो बी डिसॉल्व होगी ना ए डिसॉल्व होगी और ना ही कोई सी कंपनी क्रिएट होगी, ए जो है वो बी को चलाएगी, ठीक है, बोथ कंटिन्यू करेंगी, ठीक है, वो दोनों ही चलेंगी। इन merger में, अब merger में थर्ड पॉइंट क्या है, in merger two companies consolidate into a single entity, ठीक है, दो कंपनी एक साथ मिलके एक सिंगल एंटिटी बना दी with a new ownership and management structure, ठीक है। merger में क्या होगा, दो कंपनी ए और बी मिल गई, उन्होंने सिंगल एंटिटी, सिंगल एंटिटी भी कर सकते हैं, यानी कि बी को ऐसा हो सकता है कि बी को ख़त्म कर दिया और ए ही चलाए, ठीक है, ए बी भी चला सकता है और सी भी नहीं फॉर्म हो सकते है। Single entity with a new ownership, एक नई ओनरशिप के साथ। इसमें थर्ड पॉइंट में क्या है, ए भी चला सकती है, ए बी भी चल सकती है और सी भी चल सकती है, पर क्या एक न्यू ओनरशिप, एक नया एक नई ओनरशिप, एक नया मालिक बन जाए उनका, और मैनेजमेंट स्ट्रक्चर में भी आप चेंजेस कर दें, ठीक है, ऐसा भी हो सकता है। सी सी फॉर्म हुई यानी कि नया ओनर हो गया, नई मैनेजमेंट हो गई, सब कुछ नया हो गया, ठीक है। और एक्विजिशन में क्या होता है, in acquisition one company takes overall to the operation management control of another company. जब एक ने दूसरे को खरीद लिया, यानी कि ए ने बी की सब कुछ खरीद लिया, सारा कंट्रोल ए के हाथ में आ गया, बी का कोई वजूद ही नहीं क्योंकि वो बिक गई, उसको ए ने खरीद लिया, ठीक है। तो ये है तीन नंबर का क्वेश्चन आया जून 2019 में, ठीक है। तो आप इसका देख लेना, ये दोनों आज मैंने तीन क्वेश्चन आपके बेसिकली करवा दिए हैं, दिसंबर 2018, जून 2018 में पाँच पाँच नंबर के क्वेश्चन आए हैं और जून 2019 में तीन नंबर का डिफरेंस का क्वेश्चन आया है। ये क्वेश्चन बन सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट क्लास में करेंगे, ठीक है। आपने यहाँ तक वीडियो देख लिया तो Like करना, Share करना, Subscribe करना चैनल को, ठीक है। बाय। और कुछ डाउट हो तो Comment बॉक्स में पूछना, और यदि ठीक लगी हो क्लास तो भी Comment बॉक्स में लिख देना, ठीक है। बाय।